Simple & Unique Kitchen को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट रेसिपीज की वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए Hello Everyone! Friends, Simple & Unique Kitchen में आप सब का स्वागत है Friends, आज मैं बिना गया जिलाए सिर्फ दो मिलेट में टमाटन की चतनी बनाना बता हुई इस यह चतनी को आप चावल के साथ पूड़ी के साथ कभी भी बनाके सिर्फ दो मिलेट में खा सकती है इस बनाना और बहुत सिंपग्त आए अगर चतनी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सपाइब करें तो आदे सिर्फ कित दो भीलाट में बिना ज्यरायक टमाटर की चट्नी वनाना शुरू करती है तीन कार्पार , अद्रक्का टुकडा है धनिया पत्ती है साधा नमक काला नमक , चाट्णी में भूख टेस्ट आता है। अगर आपके पास साबु धनिया ने कि पिसा भी ले सकते हैं। और सबसे पहले हम क्या करेंगे टमाटर को लें। इन सब छीजें ने दो खर रख लिया है। सबसे बढ़ें टमाटर को कट करेंगे इसके 3-4 पीस कट कर लेते हैं जिसे ही जो पीसने में सुभधा रहे है तेकि हम इसके टमाटर की कट कर लें तो ज्याद अच्छी बनके आएगी बहुत टेस्टी बनके आती है और ध्यान रखा बैरायटी टमाटर की चट्नी बहुत निकाल देते हैं तो तो टमाटर कट कर लें हमने अब हम यह मिर्च पीसने में मिर्च के भी टुकड़े कर लेंगे दो तिन तीन तो टूकड़े कर लेते पीसने के लिए यह बेना गैस की चट्नी है दो मिनट में बनके त्यार हो जाती है वद्यकों अध्रक के भी में देखें देखें दो चार चमच थोड़ी सी हिंग डालते हैं यह बहुत अच्छा टेस्ट आता है थोड़ी सी हिंग डालते हैं और टेस्ट के अनुसा है काला नमक कि सादा नमक लॉंग और दाल जीनी फोड़ी सी लॉंग और दाल जीनी गिरते हैं और थोड़ी सा हम इसमें पानी गिरते हैं पीसने के लिए थोड़ा सा हलका सा बिलकुल पानी गिरते हैं और इसका ठकन लगा का बिलकुल महीं पेस्ट महीं चट्नी पीस लेते हैं बिलकुल महीं चट् प्रेंट्स चटनी कैसी लगी अगर पसंद आई हो तो कमेंट्स में बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सस्प्राइब करें सस्प्राइब करने के लिए इस बटन को प्रेस करें धन्यवाब प्रेंट्स आई है करें चैनल क करें